हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारी वीडियो पर। तो आज हम आपको एक नए जानकारी के साथ लेकर आई हूँ, जो आप अपने पौधे पर डालोगे, इससे आपका पौधा भी हेल्दी और स्वच्छ और बहुत ही सुंदर। और ये गर्मी की मंथ में क्या होती है कि अक्सर धूप अधिक पड़ने की वजह से हमारा प्लांट्स से जलना स्टार्ट हो जाती है और उनमें पत्ते में इस तरह का छिद्र बनना स्टार्ट हो जाती है। तो आपको इन छिद्रों को रोकना होगा और इन पत्तियों को रोकना होगा, जिससे आपका प्लांट्स बिल्कुल भी हरा भरा और घना रहे, बिल्कुल भी आपका प्लांट्स ना सूखे। क्योंकि इस तरह से हम प्लांट्स को लगाते हैं और इनका केयर टिप्स करते हैं तो ये प्लांट्स हमारा बहुत ही सुंदर और अच्छे रिस्पॉन्स देते हैं। लेकिन कभी-कभी क्या होती है कि हमारे प्लांट्स में सकर ब्रांच निकल आती है, तो इन ब्रांचों को आपको क्या करना है, जैसे कि हम आपको दिखाते हैं कि मैंने यहाँ से कट किया है और इसके बगल से जो टहनियाँ निकली है इसको हम लोग सकर ब्रांच बोलते हैं। और इनमें एक भी कलियाँ नहीं लगती हैं, एक भी इनमें फूल नहीं खिलती है, तो इसको हम लोग सकर ब्रांच बोलते हैं। और कभी-कभी क्या होती है कि इनकी साइड से ही एक करली निकलती है, उनमें कलियाँ लेकर ही निकलती है, वो प्लांट्स आपका फूल देती है। लेकिन सकर ब्रांच का आपका पहचान क्या है कि जब आपका सकर ब्रांच रहेगी तो गुलाब का पत्तियाँ जो होगी वो आपका सात पत्ते होंगे, आपका पांच पत्ते नहीं होंगे, क्योंकि पांच पत्ते वाला ही प्लांट्स आपका फूल देती है। जैसे कि हम यही प्लांट्स में आपको दिखाती हूँ कि यहाँ पर देखिए ये हमारा सकर ब्रांच है और यही देखिए इसमें हमारा पांच पत्ते हैं, इनमें पांच पत्ता जो देख रही दिख रही है वो देखिए हमारा कितना सुंदर और अच्छी तरह से ये ग्रोथ करती है और इसमें फ्लावरिंग भी आती है, क्योंकि इसमें देखिए इस तरह से फ्लावरिंग होकर ये झड़ चुकी है। तो इनसे भी आपका पौधा उग सकती है। इनको उगाने का नया तरीका होती है जो मैं आपको बताऊंगी, क्योंकि ये देखिए इस तरह से हम प्लांट्स यहाँ पर भी लगाई हूँ, इसमें भी कुछ हमारे सात पत्ते हैं, कुछ पांच पत्ते हैं, तो पांच पत्ता वाला ही प्लांट्स आपका पौधे में ग्रोथ करेगी, क्योंकि ये इनकी ग्रोथ रुक गई है। देखिए यहाँ पर इस तरह से इनकी करली निकल रही थी और ये यहाँ जाकर स्टेम को रोक दी गई है। तो इसको हार्ड ट्विनिंग कर देना चाहिए, क्योंकि इसको ट्विनिंग को इस तरह से आपको नाखून की मदद से, चाहे आप कैंची या चक्कू की मदद से इसको ट्विनिंग कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से नए जो ब्रांच निकलेंगे वो आपका प्लांट्स अच्छी तरह से ग्रोथ दिलाएगी। और भी हम यहाँ प्लांट्स लगाई हूँ, वो देख सकते हो कि इस तरह से मैंने बड़े बड़े गमले में लगा कर रखी हूँ इस तरह से, और बड़े साइज का ये फ्लावर खिलती है। लेकिन सारी ठंड तो निकल चुकी है, अब इसमें एक भी फ्लावरिंग नहीं आ रही है और ना ही इसमें कलियां बन रही है। तो दोस्तों किन चीज़ों का इस्तेमाल करना होगा सो मैं आपको आज अपनी वीडियो पर बताऊँगी। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ नई जानकारी के साथ। तो मैं आपको बताती हूँ कि इस ये एलोवेरा, इस एलोवेरा की मदद से हमें पौधे पर बहुत ही सुंदर और अच्छे रिस्पॉन्स मिलेंगे। तो इसका लिक्विड फर्टिलाइज़र आपको किस तरह से बनाना है, तो सबसे पहले हम दो एलोवेरा को कट कर लेते हैं। आप चक्कू की मदद से काट ले, चाहे आप किसी भी चीज़ से आप इसको काट कर हटा ले। और हटाने के बाद आपको फिर कैसे पीसना है, किन चीज़ों का और भी इस्तेमाल करना है, सो मैं आपको आगे वीडियो में बताती हूँ। तो देखिए मैंने इस तरह से दो एलोवेरा का कट कर ली हूँ इस तरह से। और एलोवेरा को कट करने के बाद आपको इसको क्या करनी होगी कि आपको देखिए यहाँ पर ये लहसुन है, ये लहसुन बहुत ही काम का चीज़ है दोस्तों। आप अगर नहीं जानते हो तो इसको आप जान ले और इस तरह से इनके दो कर ले निकाल ले। इस तरह से देखिए मैंने आपको दिखा रही हूँ अच्छी तरह से, आप मेरी वीडियो पर ध्यान से देखें तभी आप समझ पाओगे कि फंग फंगिसाइड या पौधे को ग्रोथ रोकने की वजह से फिर ये प्लांट्स पर किस तरह से हमें डालना होगा। तो मैंने यहाँ पर देखिए दो एलोवेरा इस तरह से ले ली हूँ और इसको लेकर मैंने यहाँ पर चार जो लहसुन का इस तरह से कलियाँ ले ली हूँ। अब ये दोनों को आपको क्या करना है, एक कटोरी में रखकर और मिक्सी जार में, जैसे कि मैंने इस तरह से मिक्सी जार ली हूँ और इसमें इसको डालकर पीस देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए मैंने इस तरह से पीस लिया है। पीस कर अब आपको क्या करना है, इस तरह से कटोरी में इसको ढाल लेना है। ये हम यहाँ पर डाल ली हैं इसको पीस कर, और इसको पीस कर मैंने तो डाल ली हूँ। अब आपको इसको डाइल्यूट कैसे करना है, डाइल्यूट करने के बारे में भी आप जान लें, क्योंकि हमें किसी भी लिक्विड या किसी भी फर्टिलाइज़र को डायरेक्टली पौधे पर यूज नहीं करना है। कैसे यूज करना है, किस तरह से यूज करना है, सो भी मैं आपको बताती हूँ। आगे वीडियो में बता बताती हूँ कि आपको किस तरह से इसको मिक्स कर कर डालना है। तो सबसे पहले इस लिक्विड को, तो यहाँ पर मैंने इस लिक्विड को इस तरह से आपको चाय छन्नी की मदद से छान लेना है, क्योंकि इन ये जो मैंने छानती हूँ सो इनके जेल के रूप में एक तर, तरल होती है, वो देखिए इस तरह से हम यहाँ पर छान ले रही हूँ। छानने के बाद ये जो ऊपर की हिस्से बचती है, इसमें आप पानी डालकर फिर भी दो दिन के लिए आप रख सकते हो, और नहीं तो फिर आप इसको डायरेक्टली यूज कर सकते हो, क्योंकि वो पौधे के जड़ में आप डाल देते हो तो आपका उसका रिस्पॉन्स बहुत ही सुंदर और अच्छे आएँगे। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर छान ली हूँ। तो दोस्तों अब हम आपको बताते हैं कि आपको डाइल्यूट किस तरह से करना है, क्योंकि ये देखिए ये हमारा एक लीटर पानी है। अब एक लीटर पानी में ये हमारी पूरी जो एक कटोरी यहाँ मैंने एलोवेरा जल का जेल का और लहसुन का जो मैंने लिक्विड बनाई हूँ, इसको इस तरह से मैंने यहाँ पर मिक्स कर दी हूँ। अब आपको इसको क्या करना है, इस तरह से आप मिक्स कर ले। मिक्स करने के बाद आप अपनी सारी प्लांट्स पर डाल सकते हो। इस तरह से गुलाब वाले प्लांट्स देखिए, इनके पत्ते पीले पड़ रहे हैं, वो बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। या आप किसी तरह का बीज लगाए हो, उस पर भी आप डाल सकते हो। और भी हम आपको प्लांट्स पर डालकर बताती हूँ, क्योंकि इस तरह से हम आपको दिखाते हैं कि यहाँ पर देखिए, ये मैंने बलसम का पौधा है, इसमें भी मैंने लगाई हूँ। यहाँ देखिए गुलदाउदी का प्लांट्स है, यहाँ पर और भी हम दिखाते हैं तरह तरह का प्लांट्स जो लगी है, इसमें आप थोड़े थोड़े से डाल दें कि क्योंकि इस, इसको डालते ही आपका प्लांट्स हरा भरा और घना इस तरह से दिखेगी। क्योंकि मैंने हर तरह का प्लांट्स लगाई हूँ, हर तरह से इसमें लिक्विड खाद या आपका ड्राई खाद दोनों को इस्तेमाल करती हूँ। लेकिन समय से आपको कितनी दिन में डालना है लिक्विड खाद, तो इस खाद को आप महीने में कम से कम दो बार यूज करें, हर पंद्रह दिन पर यूज करें। इससे आपका प्लांट्स भी हरा भरा और घना दिखेगा और इस तरह से आपके फूल से, फूलों से लदा मिलेगा। क्योंकि इस तरह से देखिए हमारे प्लांट्स में फूल कितने गुच्छे गुच्छे आ रहे हैं और इससे ज़्यादा इसमें कलियां भी बन रही है। तो दोस्तों हमारा जानकारी वीडियो आपको कैसा लगा? यदि अच्छा लगा तो आप मेरी वीडियो को कर देना लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब। दोस्तों बाय बाय।